हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome back to my channel Priya Chandel's cooking and lifestyle. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मटर पनीर की रेसिपी। वैसे तो ये रेसिपी आप काफ़ी तरह से बना सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको ये रेसिपी एक सिंपल वे में बनाना बता रही हूँ कि आप किस तरह से सिंपल वे में भी इस रेसिपी को बना सकते हैं, वैसा ही स्वादिष्ट और लाजवाब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना अपनी आज की ये रेसिपी। कुछ प्रिपरेशन करके रखी है। तो मैंने लिए हैं यहाँ पर पनीर। पनीर मैंने यहाँ फ्रोज़न लिया है और हरे मटर भी यहाँ फ्रोज़न है, आप चाहें तो फ्रेश ले सकते हैं। टमाटो का पेस्ट, प्याज ग्रेट हुआ हुआ, दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट, जीरा, हरी इलायची, काली मिर्च और एक तेज़पत्ता। तो यहाँ हम कुछ मसाले भी पहले से तैयार कर लेते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, टू टेबलस्पून धनिया पाउडर, टू टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबलस्पून गरम मसाला। और इन्हें अच्छे से मिक्स कर ले। गरम हो गया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये कुकिंग ऑयल और ऑयल को भी मैं यहाँ गर्म होने दूँगी थोड़ा सा। और अब यहाँ इसमें ऐड करूँगी मैं खड़े मसाले, एक तेज़पत्ता, चार से पाँच काली मिर्च, दो हरी इलायची और थोड़ा सा जीरा और इसे एक मिनट के लिए कुक करूँगी। और अब यहाँ मैं इसमें ऐड करूँगी ग्रीन चिली, जो हमने बारीक कटा हुआ ग्रीन चिली लिया था वो इसमें ऐड कर दूँगी। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये प्याज, जो कि मैंने ग्रेट किया हुआ यूज़ किया है, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। और प्याज को यहाँ मैं दो से तीन मिनट के लिए कुक करूँगी। तो देखिए यहाँ प्याज हमारा कुक हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब मैं यहाँ इसमें ऐड कर दूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट। जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करने के बाद मैं इसे दो मिनट के लिए फिर से अच्छी तरह से कुक करूँगी जिंजर गार्लिक को प्याज के साथ। और इसे अच्छे से कुक करने के बाद अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी ये मसाले, जो कि मैंने पहले ही निकाल लिए थे। तो वो मसाले मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इन्हें अच्छे से प्याज और लहसुन के साथ मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटो का पेस्ट। फ्लेम जो है आपका लो ही होना चाहिए, नहीं तो मसाले जो हैं आपके जल जाएँगे। तो लो फ्लेम पे ही आपको ये प्यूरी डालने के बाद इसे मिक्स करना है अच्छी तरह से और इसे मसालों के साथ कुक करना है। तो थोड़ा सा अब यहाँ हम पानी ऐड करेंगे इसमें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए कुक कर लेंगे। और अब हम यहाँ ये मसाला जो है दो मिनट के लिए कवर करके कुक करेंगे। तो मैंने यहाँ इसे कवर कर दिया है। तो दो मिनट के बाद देखिए हमारा मसाला जो है अच्छे से कुक हो गया है। फ्लेम जो है अब हम यहाँ हमारा मीडियम ही है। तो देखिए यहाँ सरफेस पे अच्छी तरह से ऑयल आ गया है और मीन्स हमारा मसाला जो है बनके तैयार हो गया है। तो अब हम यहाँ इसमें ऐड कर देंगे ये हरे मटर जो कि मैंने फ्रोज़न वाले लिए हैं। और अगर आप ये फ्रेश यूज़ करो तो दो मिनट के लिए पहले इसे पानी में बॉईल कर लेना, उसके बाद इसमें इसे ऐड करना। तो अब मैं यह मटर जो है इसके साथ अच्छे से मसाले के साथ भून लूँगी। तकरीबन दो मिनट तक मैं इसे इसके साथ अच्छे से मिक्स करते हुए कुक करूँगी। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ये पनीर, फ्रेश पनीर। और अब मैं यहाँ इसे अच्छे से पनीर को मसाले के साथ मिक्स कर लूँगी। तो देखिए आपको इस तरह से मसाले के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि मसाला जो है अच्छी तरह से पनीर में चला जाए, मसालों का टेस्ट जो है। अभी तक हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, नमक हम जो है लास्ट में इसमें ऐड करेंगे अब। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ नमक इसमें ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड इसमें ऐड कर सकते हैं। दो नमक ऐड करने के बाद एक बार फिर से आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। पानी आपको अपने अकॉर्डिंग लेना है, आपको जितना ग्रेवी चाहिए। तो मैं इसे यहाँ पराठे के साथ सर्व करूँगी, तो मैं इसमें ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करूँगी, थोड़ा पानी इसमें ऐड करूँगी। और इसे एक बार फिर से चार से पाँच मिनट के लिए कुक करूँगी। तो देखिए यहाँ मैंने इसमें पानी डाल दिया है और अब मैं इसे यहाँ कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए कुक करूँगी। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये यहाँ पानी भी इसका कम हो चुका है, मुझे इतना ही ग्रेवी चाहिए था। तो अब मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी कस्तूरी मेथी। तो कस्तूरी मेथी आपको हाथ में लेके इस तरह से हथेली पर रब करते हुए इसमें डालनी है, इससे इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ मैंने इसमें कस्तूरी मेथी ऐड कर दिया है और इसके बाद मैं इसे एक मिनट के लिए कवर कर कर फिर से रख दूँगी ताकि इसकी खुशबू अच्छी तरह से ग्रेवी में मिक्स हो जाए। तो यहाँ अब मैं इसे कवर करके रख दे रही हूँ और एक मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी। तो फ्लेम जो है आपका यहाँ लो होना चाहिए। तो देखिए यहाँ हमारी जो ये मटर पनीर है बनके तैयार हो गया है। कितना अच्छा कलर आया है इसका ग्रेवी का। और अब मैं यहाँ इसे सर्व करती हूँ।
तो देखिए मैं इसे यहाँ बाउल में सर्व कर ले रही हूँ और इसे आप चपाती, पराठा या पूरी या जीरा राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा मेरी न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। तो friends, see you again in next video. Bye bye.